तो सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पर प्रूफ देख लीजिएगा। जैसा कि दोस्तों मैंने अभी एक घंटे पहले अपना वीडियो अपलोड किया है, इस पर आप देख सकते हैं इतना बढ़िया व्यूज जा रहा है दोस्तों, मेरा वीडियो वायरल जा रहा है। मेरे चैनल पर एक ही वीडियो नहीं, जितना भी वीडियो मैंने डाल रखा है सारा वीडियो यहाँ पर वायरल है, अच्छा खासा व्यूज आने शुरू हो चुके हैं। तो मैं अपने वीडियो पर कैसे टाइटल, टैग और डिस्क्रिप्शन डालता हूँ जिससे मेरा वीडियो वायरल होता है, मैं अपने वीडियो का एसईओ कैसे करता हूँ, तो आज के इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। इस वीडियो को देखने के बाद मैं आप सभी को हंड्रेड परसेंट गारंटी दे सकता हूँ कि वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद आपका वीडियो भी वायरल होगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पर और आप सभी को बताते हैं कि आपको अपने वीडियो का एसईओ सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कैसे करना है जिससे आपका वीडियो भी यूट्यूब सर्च रिजल्ट में सबसे पहले आए। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पर।
पहले दोस्तों आपको अपने यूट्यूब वीडियो को अपलोड करना होगा। इसके लिए आप यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं आपको प्लस वाला आइकन दिखाई दे रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद अपलोड ये वीडियो पर क्लिक करना होगा। अगर आप शॉर्ट वीडियो बनाते हैं तो क्रिएट ये शॉर्ट पर भी क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप अपने यहाँ से एक वीडियो सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसा कि मैं यहाँ से एक वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको टाइटल लिखना होगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको वीडियो अपलोड करने से पहले यहाँ पर आपको टाइटल दे देना है। तो टाइटल आप कैसे देंगे, इसके लिए दोस्तों आप सभी को एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है यूट्यूब टूल्स। तो आप प्ले स्टोर से जाकर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ कीवर्ड सजेशन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका जिस भी वीडियो का टॉपिक है, कीवर्ड है, आप यहाँ पर सर्च कर दीजिए। जैसा कि दोस्तों मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ यूट्यूब पर Views Kaise badhaye. जैसा कि दोस्तों यहाँ पर मैंने लिख दिया यूट्यूब पर Views Kaise badhaye. आपके वीडियो का जो भी टॉपिक है आप यहाँ पर लिख दीजिए। उसके बाद यहाँ से कंट्री सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि मैं यहाँ इंडिया से हूँ तो इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद सर्च पर क्लिक करते हैं। जैसे ही सर्च पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं ओवरऑल स्कोर, यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्च वॉल्यूम मीडियम है और कंपटीशन भी यहाँ पर मीडियम है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कीवर्ड आ गया है। उसके बाद आप नीचे यहाँ पर देख सकते हैं टाइटल सजेशन, यहाँ पर आपको आपका टाइटल यहाँ पर सजेस्ट कर देगा, तो आप इसको कॉपी कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर वीडियो के टाइटल पे यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइटल लिख चुका है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं विजिबिलिटी को अनलिस्टेड ही रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करेंगे। जैसा कि दोस्तों मेरा शॉर्ट वीडियो है तो यहाँ पर अपलोड ये शॉर्ट लेकर आ रहा है। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आपका वीडियो अपलोड होता है तो आप होने तक वेट कर लीजिए। अगर आप वेट नहीं कर सकते तो आप अपने मोबाइल फ़ोन में यूट्यूब स्टूडियो को ओपन कर लेंगे।
तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा वीडियो अपलोड हो चुका है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ एडिट वाले आइकन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर पेंशन बना होगा। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं टाइटल यहाँ पर मैंने पहले ही लिख दिया था, तो टाइटल आपको यहाँ पर हंड्रेड यहाँ पर वर्ड्स मिलेंगे, तो आपको पूरा लिख देना है। अगर आप पूरा लिखना नहीं चाहते तो नहीं लिख सकते हैं, लेकिन आप ज़्यादा लिखेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। हंड्रेड वर्ड का है तो इसको मैं यहाँ पर फुल कर देता हूँ, तो यहाँ पर ये लगा लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप फिर से यहाँ पर YouTube टूल्स एप्लीकेशन पर चले जाएंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर काफ़ी सारे कीवर्ड देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप सबसे ऊपर वाला यहाँ पर आप कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद फिर से यहाँ पर आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ से आप पेस्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर फिर से यहाँ पर YouTube टूल एप्लीकेशन पर चला जाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक और यहाँ पर कीवर्ड को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इतना सारा टाइटल लिख दिया है। आप इन सभी को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद आप यहाँ डिस्क्रिप्शन पर चले जाएंगे, यहाँ पर इसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आप इसको यहाँ पर नीचे ले आएंगे। उसके बाद यहाँ पर your queries लिख देंगे, your queries. उसके बाद आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या लिखना होगा, तो फिर से YouTube टूल्स एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर कीवर्ड आप देख रहे हैं, इसको आप यहाँ पर टिक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जितना भी कीवर्ड होगा यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद कॉपी सिलेक्टेड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद YouTube स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर बाद दोस्तों इन सभी कीवर्ड्स को यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर सारा कीवर्ड्स यहाँ पर आ चुके हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जितना भी यूट्यूब पर सर्च किया जाता है यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे कीवर्ड्स को यहाँ पर मैंने लिख दिया है। उसके बाद दोस्तों आप नीचे यहाँ पर थैंक्स फॉर वॉचिंग लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इसको सेव कर दीजिए। तो दोस्तों आपको यहाँ पर टाइटल आपका हो गया, उसके बाद डिस्क्रिप्शन हो गया। उसके बाद आपको क्या करना होगा, टैग ऐड करना होगा। तो टैग ऐड करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना होगा। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप यहाँ यूट्यूब पर क्लिक करेंगे या आप m dot youtube dot com लिख सकते हैं। उसके बाद आप सभी के सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ डेस्कटॉप साइट को यहाँ पर अनेबल कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यह आपका मोबाइल फ़ोन बिल्कुल लैपटॉप या कंप्यूटर जैसा ओपन हो जाएगा। उसके बाद ऊपर आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने जीमेल अकाउंट के यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद योर चैनल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके फ़ोन में कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आप यहाँ पर वीडियोस वाले यहाँ पर आइकन पर क्लिक करेंगे, कंटेंट वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका वीडियो यहाँ पर शो होने लगेगा। उसके बाद वीडियो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर एडिट फॉर्मेट में ओपन हो जाएगा।
उसके बाद दोस्तों आप इसको नो कर देंगे। उसके बाद शो मोर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर टैग ऐड करना होगा, आपने वीडियो का टैग ऐड करना होगा। तो इसके लिए दोस्तों आप क्रोम ब्राउज़र को फिर से ओपन कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ सर्च करेंगे रैपिड टैग। तो जैसा कि दोस्तों मैंने पहले से रैपिड टैग से यहाँ पर सर्च कर रखा था, उसके बाद क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यूज टूल्स फॉर फ्री पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ अपने कीवर्ड को सर्च कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं सर्च कर देता हूँ यूट्यूब, youtube पर Views Kaise badhaye. उसके बाद यहाँ पर सर्च कर देता हूँ। सर्च करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारा कीवर्ड्स आ चुका है। इन सभी को यहाँ पर कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद उसके बाद यहाँ पर स्टूडियो को ओपन कर लेंगे, जो कि आपने क्रोम ब्राउज़र से ओपन किया था। उसके बाद ऐड टैग पर यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर सारा कीवर्ड पेस्ट हो चुका है, यहाँ पर आपका टैग ऐड हो चुका है। उसके बाद सेव पर क्लिक करेंगे। सेव पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप फिर से यूट्यूब स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको अपने वीडियो का यहाँ पर थंबनेल दे देना होगा। तो आपने जैसा भी थंबनेल बना रखा है यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो अगर दोस्तों आपको नहीं पता एक बढ़िया सा थंबनेल कैसे बनाते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। उसके बाद आप यहाँ एडिट पर क्लिक करेंगे। एडिट पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ अपने वीडियो के विजिबिलिटी पर जाएंगे। उसके बाद आप यहाँ पब्लिक कर देंगे। पब्लिक करने के बाद आप यहाँ सेव कर देंगे। आपका सारा काम हो चुका है, आपका वीडियो यहाँ पर पोस्ट हो चुका है। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका वीडियो पब्लिक हो चुका है। तो इस तरह दोस्तों आप अपने वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। थोड़ा समय आप वेट कीजिए, आपका वीडियो वायरल होना शुरू हो जाएगा, आपके वीडियो पर बढ़िया से व्यूज आने शुरू हो जाएंगे। तो इस तरह दोस्तों आप अपने वीडियो का S E O search engine optimization कर सकते हैं और आप अपने वीडियो पर व्यूज बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, कोई डाउट या क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।